बारिश एवं नेपाल से पानी डिस्चार्ज होने के कारण बिहार में नदियों में जलस्तर में वृद्धि जारी है। नदियां निचले इलाकों को अपनी चपेट में ले रही हैं। इस वक्त हम गंडक नदी में एसडीआरएफ की टीम के साथ बोट पर सवार हैं। यहां निचले इलाकों में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। आपको बता दें, गंडक नदी के जलस्तर में हुए इजाफे के बाद एसडीआरएफ की टीम ने नदी में पेट्रोलिंग शुरू कर दी है। टीम हमारे साथ है। आपको बता दें कि आपदा प्रबंधन विभाग ने सभी जिला प्रशासन को अलर्ट रहने को कहा है। हर स्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार रहने को कहा है। यहीं वैशाली में बांध का भी निरीक्षण किया जा रहा है। वैशाली के चार जगहों पर तटबंध निरीक्षण केंद्र बनाए गए हैं, जहां अधिकारी तैनात किए गए हैं। अगर इसी तरह से जलस्तर में वृद्धि होती रही तो यहां वैशाली में निचले इलाकों में जो है पानी घुस जाएगा। हम क्या तैयारी है और आगे चल के क्या स्थिति रह सकती है जलस्तर की, इस पर हम एसडीआरएफ की टीम के लोगों से बात करेंगे, वो हमारे साथ हैं। कैमरा पर्सन जो विशाल है वो आपको गंडक नदी की तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये बताइए, अभी तो जो नदी है खतरे के निशान से करीब है, क्या?
एक सप्ताह पहले जो पानी बढ़ा है वो तेज रफ्तार में बढ़ा है और अभी जो है करीब करीब पानी अस्थिर है।
हाँ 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 हाँ
दो दिनों से पानी में बढ़ोतरी ज़्यादा नहीं है। अगर पानी इससे ज़्यादा बढ़ेगा तो गहरा इलाका जो है उस इलाके में बाढ़ आ सकता है।
हम्म हम्म,
इससे ज़्यादा जैसे एक मीटर बढ़ गया तो इसके लिए हम टीम कमांडर एसडीआरएफ का पवनेश कुमार सिंह जो है पांच टीम बनाए हुए हैं।
हाँ हाँ हाँ
एक टीम राघोपुर में तैनात है, एक लालगंज में तैनात है। तीन टीमें यहाँ पर है जो महनार के लिए और चेचर के लिए और हाजीपुर से लेकर बिद्दुपुर वगैरह इस सब इलाके के लिए इमरजेंसी में रखा गया है, जो कि एसडीआरएफ की टीम कोई भी वैशाली जिला में आपातकाल स्थिति अगर होती है तो उसके लिए तत्पर हमेशा रहते हैं हम।
अच्छा, ये बताइए कि आप लोग पेट्रोलिंग दे रहे हैं जलस्तर बढ़ने के बाद से, तो दिन भर में कितने घंटे पेट्रोलिंग करते हैं आप लोग और कितने कोने में जाते हैं?
हम लोग कोई पेट्रोलिंग नहीं करते हैं अभी। जब कोई इमरजेंसी हमको, जैसे दो दिन से अस्थिर पानी है, उत्पात वाले पेट्रोलिंग करते हैं हम।
हाँ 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 हाँ
अगर कहीं पर कोई घटना घट गया वहाँ पर जाते हैं। राघोपुर की टीम, पीपा पुल खुल गया है, बच्चों को आना जाना रहता है, इसलिए वो वहाँ पर निगरानी में तैनात रहते हैं सुबह शाम। वो दिन भर ही समझिए कि वो तैनात है। लालगंज में कभी भी कटाव चेक करने के लिए या कोई भी चेक करने के लिए कोई प्रशासनिक अधिकारी या हमारा एसडीआरएफ की टीम वहाँ पर तैनात है। यहाँ पर हम कोई अगर ऐसा हादसा होता है, पुल से कोई कूद गया अचानक, उसके रेस्क्यू के लिए रखे हैं। प्लस कोई प्रशासनिक जैसे पदाधिकारी, एडीएम, डीएम साहब विजिट दौरा के लिए आए तो हम लेकर के जाते हैं और वहाँ चेक कराते हैं।
और अभी पानी अगर डिस्चार्ज फिर से होता है तो
हाँ, अगर ज़्यादा होता है पानी इससे तो बाढ़ आने की संभावना हो जाएगी, लेकिन अगर इससे अगर एक मीटर तक भी बढ़ेगा तो बाढ़ नहीं अभी आएगी, क्योंकि बाढ़ आने में अभी बहुत टाइम है।
और हर स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं।
निपटने के लिए हम तैयार हैं, बिल्कुल तैयार हैं।
तो देखिए, कह रहे हैं कि अगर
देखिए ये जो नदी लगा हुआ है, ये किनारा देख लीजिए, एक किनारा जहाँ पर वो लड़की खड़ा है वहाँ तक पानी आ जाएगा तो समझिए कि गांव में घुसने लगेगा। तो बढ़ने में कितना टाइम लगेगा, करीब एक मीटर के करीब है अभी, डेढ़ मीटर।
तो देखिए, अगर इसी तरह से जलस्तर बढ़ता रहा तो निचले इलाकों में बाढ़ आ जाएगा, ऐसा एसडीआरएफ के के टीम के जो लोग हैं वो कह रहे हैं। और ये भी कह रहे हैं कि हम लोग हर समय अलर्ट मोड में हैं और हर स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं। कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, ABP न्यूज़ वैशाली।